आज के समय में लोगों की ज़िंदगी एक मशीन की तरह हो गई है, जो हर समय काम में लगी रहती है। कभी सोचा है या व्यस्तता हमें कहाँ ले जा रही है? डिप्रेशन यानी अवसाद की ओर। इस समय हर दूसरा व्यक्ति डिप्रेशन का शिकार हो रहा है, जिसकी वजह से इसका असर उसकी सेहत पर देखने को मिल रहा है। डिप्रेशन के कारण इंसान की सोचने और समझने की क्षमता प्रभावित होती है। जानते हैं डिप्रेशन का घरेलू इलाज इस वीडियो के माध्यम से, तो हमारे साथ बने रहें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। हम सबसे पहले बात करते हैं व्यायाम की। हर किसी को अपनी सेहत का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। इसके लिए अच्छा खान पान और व्यायाम ज़रूरी है। व्यायाम डिप्रेशन को दूर करने का सबसे अच्छा तरीका है। जब हम व्यायाम करते हैं तब सेरोटोनिन और टेस्टोस्टेरोन जैसे हार्मोन्स रिलीज होते हैं जो दिमाग को स्थिर करते हैं। डिप्रेशन को बढ़ाने वाले विचार आने कम होते हैं। अब हम बात करते हैं अच्छी नींद की। एक अच्छी और पूरी रात की नींद हमें सकारात्मक ऊर्जा से भर देती है। जो लोग रोज़ाना सात से आठ घंटे की नींद नहीं लेते तो उन लोगों में डिप्रेशन का खतरा अधिक होता है। इसलिए व्यस्तता के बावजूद अपनी नींद से समझौता ना करें। अब हम बात करते हैं म्यूजिक सुनने की। जब लोग डिप्रेशन में होते हैं तो उन्हें संगीत सुनकर अच्छा लगता है। जब भी व्यक्ति मानसिक रूप से परेशान हो तो उसे अपना पसंदीदा गाना सुनना चाहिए। संगीत में मूड बदलने, मन को अवसाद से निकालने की अद्भुत ताकत होती है। अब हम बात करते हैं नीम के लेप की। वैसे तो यह माना जाता है कि नीम से त्वचा संबंधित बीमारियां दूर होती है, पर तनाव को ख़त्म करने में भी यह कारगर पाया गया है। तनाव कम करने के लिए नीम की पत्तियों का पेस्ट तैयार कर माथे पर लेप करना चाहिए। इससे कुछ देर में आराम मिलने लगता है। अब हम बात करते हैं दूध की। कहा जाता है कि तनाव को दूर करने के लिए बादाम के साथ दूध पीना चाहिए। कम से कम पाँच बादाम खाकर एक गिलास हल्का गर्म दूध पीने से तनाव में काफ़ी राहत मिलती है। दूध में अदरक का पाउडर मिलाकर पेस्ट बना माथे पर लगाने से भी तनाव कम होता है। अब हम बात करते हैं गुलकंद की। वैसे तो गुलकंद कई तरह की स्वास्थ्य समस्याओं को दूर करता है, पर तनाव दूर करने में यह बेहद कारगर है। तनाव होने पर दूध में गुलकंद मिलाकर सोने से पहले पीना चाहिए। कुछ दिनों तक ऐसा करने से राहत मिलती है और तनाव खत्म हो जाता है। मीठी लस्सी में भी गुलकंद मिलाकर पिया जा सकता है। अब हम बात करते हैं पान के पत्तों की। पान के पत्ते चबाने से भी तनाव से राहत मिलती है। वैसे तो पान की तासीर को गर्म कहा गया है, पर तनाव में इसका अच्छा असर देखा गया है। पान का पत्ता चबाने के साथ उसे पानी में भिगोकर माथे पर पट्टी की तरह भी रख सकते हैं, इससे काफ़ी राहत मिलती है। अब हम बात करते हैं ग्रीन टी की। ग्रीन टी में एंटीऑक्सीडेंट के साथ ही एल-थियामाइन नाम का तत्व होता है जो तनाव को ख़त्म करता है, इसलिए जब भी तनाव हो ग्रीन टी जरूर पिएं, इससे तत्काल एनर्जी भी मिलती है। अब हम बात करते हैं नारियल तेल की। तनाव होने पर नारियल के तेल से मसाज करने पर भी राहत मिलती है। नारियल के तेल से मसाज करने पर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे ताजगी महसूस होती है। मसाज के बाद ठंडे पानी से नहाने से और भी राहत मिलती है। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जो हमने इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक साझा की है। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें।